अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो हमें सत्तर माओं से ज़्यादा प्यार करता है। आज हम आपके लिए matar paneer की बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही कम सामान के साथ, बिल्कुल घर वाले सामान के साथ हम बनाएंगे, लेकिन रेस्टोरेंट से ज़्यादा मज़ा आपको आने वाला है। बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो चलिए देख लेते हैं इतनी नरम मुलायम paneer हमने कैसे बनाई है। स्टेप बाय स्टेप आपने देखना है, वीडियो को इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रख दी है और हम इसमें डाल रहे हैं तेल। तेल को हम गर्म होने तक पकाएंगे। और देखिए यहाँ पे हमने छोटी छोटी प्याज थी तो हमने चार से पाँच प्याज मोटी सी बस रफली इस तरीके से कट कर ली है और तेल के गर्म होते ही हमने प्याज इसमें शामिल कर दी और हम इसे फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक। हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए, हमने आँच को थोड़ा तेज़ ही रखना है और हमने प्याज को फ्राई करना है। प्याज को फ्राई होते तीन से चार मिनट का टाइम हो चुका है, कुछ इस तरीके का कलर आ गया है। तो यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने रफली कट कर लिया है, उसको शामिल कर देते हैं। और आँच हमने तेज़ ही रखी है। हम टमाटरों को भी थोड़ी देर तक भूनेंगे और हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया है डेढ़ चम्मच। अब इसकी भी हमने भुनाई कर देनी है और इसमें हम शामिल करेंगे तीन सब्ज़ मिर्चों को। थोड़ा सा बीच से इस तरीके से तोड़ के डाल देंगे। सब्ज़ मिर्चों की बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है। और हमने इसमें नमक डाल दिया है, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दें। नमक हम बाद में चेक करके डाल लेंगे। इसमें हमने थोड़ी सी जावित्री और बहुत ही छोटा सा टुकड़ा हमने जायफल का भी ऐड कर दिया है। और हम बुनाई करते जा रहे हैं, तो इसी में हम मसाले भी शामिल करते जा रहे हैं। तो वीडियो को आपने ध्यान से देखना है। लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हमने एक एक चम्मच डाल दिया है। और देखिए लगभग हमारे मसाले भुनने के करीब पहुंच चुके हैं, तेल बिल्कुल अलग होने लगा है। इसमें हम शामिल कर देते हैं एक चम्मच धनिया पाउडर और अब हम इसकी भी बहुत ही अच्छे से भुनाई कर देंगे। लगभग अब हमने एक मिनट तक और भुनाई करनी है और फिर आंच को बंद करके हमने मसालों को बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो देखिए हमने आंच को बंद कर दिया है, साइड पे रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर हमने एक बड़ा सा पैन रख लिया है और हम इसमें एक चम्मच घी का शामिल कर रहे हैं। एक चम्मच घी को हम शामिल करके इसे गर्म होने देंगे। पूरे पैन पे हमने घी को फैला दिया है और इसमें हमने 250 ग्राम जो हमने paneer ली थी उसके कुछ इस तरीके के टुकड़े कर लिए हैं और पूरे पैन पे हमने इसे फैला दिया है। एक साइड से हम लगभग दो मिनट तक पकाएंगे और हमने फिर साइडों को चेंज कर लेना है। आँच को हमने मीडियम ही रखा है, आँच हम लो नहीं करेंगे वरना हमारी paneer सख्त हो जाएगी। देखिए कुछ इस तरीके का कलर आ गया है। तो दोनों तरफ से इस तरीके से सेक के हमने आँच को बंद कर लेना है और paneer को भी हमने साइड पर रख देना है। और देखिए हम यहाँ पे मसाले को पीस लेते हैं। बहुत ही बारीक सा पेस्ट बनाना है। थोड़ा सा पानी लगेगा तो हम थोड़ा सा दो से तीन चम्मच पानी भी डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे कढ़ाई गर्म हो रही है और हमने इसमें तेल डाल दिया है। ज़ीरा लिया है हमने और दो लहसुन को हमने बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। तेल हल्का सा गर्म हुआ, हमने ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा के क्रैकल होते ही हमने इसमें लहसुन भी डाल दिया है और हम थोड़ी देर तक भूनेंगे, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, कलर नहीं देना है। हल्की सी खुशबू आने लगी है लहसुन से, तो हमने इसमें अपने पूरे मसाले को ऐड कर देना है जो हमने पीस के रखा था।
और मसालों को हमने काफ़ी अच्छे से भून लिया था, तो अब भुनाई करने की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हमने मसालों को मिक्स किया और फ़ौरन से हमने इसमें अपनी मटर डाल दी। एक प्याली हमने मटर डाली है और इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे और हम मटर को गलने तक इसको ढक्कन लगा के पकाएंगे। मिक्सी को हमने थोड़ा सा पानी से खंगाल के इसमें पानी भी ऐड कर दिया है, लगभग एक प्याली के करीब। और हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और हम इसे ढक्कन लगा देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। मटर आपकी किस तरीके की है आपको पता होगा, तो आपने उतनी देर के लिए ढक्कन लगाना है कि मटर गल जाए। सात मिनट हो चुका है, तो आइए चेक कर लेते हैं कि किस स्टेज पे पहुंची हमारी रेसिपी। तो देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से मसाले भी पक चुके हैं और मटर भी पक चुकी है। तो अब हमने इसमें शामिल करना है एक शिमला मिर्च को हमने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है। मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च थी देखिए, और कुछ इस तरीके के टुकड़े हमने कट किए हैं और हम इसमें शामिल कर देते हैं। दो मिनट तक हम शिमला मिर्च को पकाएंगे ताकि शिमला मिर्च इसके साथ थोड़ा सा पक जाए। ढक्कन लगा के हम इसको दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट हो चुका है, तो आइए चेक करते हैं। देखिए काफ़ी हद तक मसाला भुन गया है और पानी भी खुश्क हो गया है। एक गिलास भर के हमने इसमें पानी डाल दिया है और एक चम्मच भर के हम इसमें गरम मसाले का पाउडर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर देते हैं और दो मिनट तक हम इसे फिर से पका लेंगे ताकि हमारी ग्रेवी भी पक जाए और गरम मसाला इसके साथ अच्छे से पक जाए। देखिए काफ़ी अच्छे से पकने लगा है। तो बस अब हम इसमें अपनी पनीर ऐड कर देते हैं। बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है हमारी matar paneer. हमने पनीर को ऐड कर देना है और बहुत ज़्यादा देर तक हम नहीं पकाएंगे। सब सब्ज़ धनिया को हमने ऐड कर दिया। अच्छे से मिक्स करके बस हमने आँच को बंद कर देना है और बिल्कुल खुशबूदार महकती हुई हमारी बहुत ही कम सामान के साथ पनीर बनके तैयार हो चुकी है। तो कहिए आपको वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और हमारे चैनल का विज़िट करें। हमारे चैनल पे आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी ईजी रेसिपीज़ मिल जाएंगी। तो आप चैनल का विज़िट करें, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मिलेंगी। चैनल पर अगर नए हैं तो आपसे मेरी दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र बरकत अता फरमाए, आप लोगों के घरों में सुकून और मोहब्बत अता फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।